राजधानी पटना में बीते कई दिनों से लगातार वाहन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है और कहने को पुलिस प्रशाशन भी पूरी तरह से इलर्ट है लेकिन आज सुबा ही एक और घटना हो जाती है पटना के बाइपास थाना इलाके के महादेव अस्थान NS30 पर आज सुबा दो ट्रक और एक बाइक की जवर्दस्त टक्कर हो गई बता दे की बाइक पर दो लोग सबार थे जिसमें से एक की मौत घटना अस्थल पड़ी ही हो गई जबकि दूसरा गंभी रूप से घायल हो गय घायल व्यक्ति को आनन फानन में अस्थानिये लोगों की मदद से इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवाया गया वहीं इस घटना के बाद अस्थानिये लोगों में काफी आक्रोस है लोगों का कहना है कि लगातार महादेव अस्थान NS30 के पास सरक दूर घटना होती रह ही है वही पुलिस अधिकारी ट्रैफिक ड्यूटी से गायव है बता दे की माननीय मुख मंत्री रामनात कोविंद जी का पटना साहिवा गुरुद्वारा में 22 अक्टूबर को प्रोग्राम है इसके बावजूत भी ट्रैफिक व्यवस्ता पूरी तरह से लचर नजर आ रही अभी ऌई से लचे हैं वzne मटें आर Hai से एह इषकारी का व्याओ को पारी खायव Explain किलेंगेfs सेंदीन कुर का आज सिर्प kicking सिर्पेत किलेंगे जाले इसाOoh किलेंगेफेफीन लिलेंगेवीन और सपने ठेजाश किलेंगेफेपेश किलेंगेफ़ बडरे अबेफेब किलेफेब